आप लोग के लिए इस्पेशल तोरी और चने डाल की सबजी की रेज़पी लेके आगी जो बहुत हेल्दी होता है और खाने में बहुत अच्छा लगता है और बनाना बिल्कुल एजी है ने हरी किचेन में आप लोग का स्वागत है आई होग कि आप लोग अच्छे होंगे त टड़का के लिए हैं यहां दो सुखी लाल मिर्च और एक प्याज बार एक काट के ले लिए हैं इस सबजी में ज्यादा मसाला हमें नहीं चाहिए बेसिक मसाले से बनाएंगे यहां एक कटुली में चना डाल ली हो जो तीन से चार गंड़ा भी वो के रखी थी बिल्कुल स अरसो का तेल थोड़ा सा मेथी दाना एट किये हैं उसके बाद प्याज सुखी लाल मिर्च एट कर दिये हैं जब एक कलर चेंज होगा तो यहां प्याज टमार्टर लसन का पेस्ट एट कर देंगे इस तरह से आप तोरी और चन्य दाल की सबजी बनाएंगे तो बहुत टेस मसाले को अच्छे से बून लेंगे तेल से प्रेट होगा तो चिनादाल एट कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे अब यहां पर चन्य दाल को 5-10 मिनट बॉयल भी करके डाल सकते हैं लेकि मुझे डायरेक्टर डाल के बनाना बहुत अच्छा लगता है इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है यहां पर तोरही भी में येट कर दी हूँ इसको ढखके पकाएंगे धिमी आज पर तोरही अ तोर्ट ता है तो देखिए पानी इसमें दिख रहा है इसको अच्छे सम्भून लेंगे अ इसे पानी काफी है लेकिन चना दाल हम डाले है तो थोड़ा सा पानी एट करेंगे और धिमी आज पर पकाएंगे थोड़ा सा पानी एट करने से यह होता है कि लंबा टाइम तक पकता है तो सॉप्ट हो जाता है बिल्कुल चना दाल बीच बीच में चलाते रहेंगे और आप लोगों से एक प्यारी से रिक्वेस्ट है अगर मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी भी अच्छी लगती है तो लाइक करिए सस्क्राइब करिए शेयर करिए कॉमेंट करिए अपने सब्जी कुछ बनके इस तरह से तयार हुआ है तो चले कर लेते हैं प्लेटी इस सब्जी को आप राइस फुल के प्राठे किसी के साथ हिंजवाय कर सकते हैं और थोड़ा ये ऐसे ही रहता है रशे वाली सब्जी बिल्कुल सूखा नहीं इसको बनाया जाता है बहुत लोगों के घर में बनती होगी ये सब्जी जिनके घ वीडियो आप लोग कहां से देखते हैं और कैसी लगती है